स्वागत है आप सबका सीपीएल के मैच नंबर पाँच के अंदर। मुकाबला है Saint Kitts and Nevis Patriots बनाम सेंट लूसिया किंग्स के बीच में, जो खेला जाएगा वार्नर्स पार्क सेंट किट्स के ऊपर। मैच टाइमिंग है सुबह के साढ़े चार बजे। तो सेंट लूसिया इस मैच के अंदर आपको खेलती हुई दिखेगी, जो अभी तक सीपीएल के अंदर एक भी बार ट्रॉफी नहीं उठाई है। Last year Faf du Plessis injured हो जाते हैं, सिकंदर राजा ने कप्तानी करी थी, बट देखते हैं इस सीजन में का कैसा प्रदर्शन आता है। बट उससे पहले माइलस्टोन अलर्ट, ऑडियंस स्मिथ का पचासवां सीपीएल मैच है, देखते हैं इस गेम में कैसा प्रदर्शन देते हैं। बहुत से पॉइंट से डिस्कस करने लायक, जैसे हमने रिसेंटली आज के दिन देखा इस वन के ऊपर ढाई सौ बनता है, एक बैटिंग पैराडाइज विकेट है, बहुत छोटी की बाउंड्रीज रहती है, तो आपको टीम किस तरह से बनानी है इसके बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। फिर जो सेंट लूसिया किंग्स है ये अपना इस सीपीएल में पहला मुकाबला खेलेगी, तो ये टीम किस तरह से बैलेंस आउट होती है, कहाँ पर इस टीम में दिक्कत है, कौन से प्लेयर्स का क्या रोल रहेगा, इसके बारे में बात करूंगा। हर एक प्लेयर के स्टैट्स, मैचेस भी है, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाली है, पूरी देखनी आपको मजा आएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है टेलीग्राम पे मैं दे देता हूँ, तो लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं, आपकी कोई समस्या हो, आपको कुछ पूछना हो तो बात कर लेंगे अपन। आगे चलते हैं, warner park सेंट किट्स, और कोई भी मेरे नाम पे पैसे मांगे भाई बिल्कुल नहीं देना है, सीधी बात है। तो ये जो मैच है ना, ये सेंट किट्स के अंदर है, जो हमेशा एक बैटिंग पैराडाइज ग्रुप में देखा जाता है। आज यहाँ पे निकोलस पूरन ने सत्तानवे बनाया और केसी कार्टी ने सत्तर रन की एक खूबसूरत पारी खेली थी। तो यहाँ एक सितंबर, ये करेक्ट कर लेना, मैंने गलत लिख के दे दिया था उसको डिजाइनर को। एक सितंबर को Saint Kitts and Nevis Patriots बनाम ट्रिनबागो नाइट राइडर्स का मैच था, ढाई सौ बनाया टीकेआर ने और सेंट किट्स नेविस पैट्रियट्स दो सौ बनाती है। तो उस मैच में साढ़े चार सौ के ऊपर रन बने थे दोनों इनिंग्स को मिला के। इससे पहले एक सौ अठहत्तर बना लास्ट ईयर, 17.1 ओवर्स में चेस हो गया, दो सौ दस बना, सामने वाली टीम एक सौ छिहत्तर बनाती है, एक सौ सत्तानवे बना, चेस हो गया, नो बॉल रहते, एक सौ सरसठ बना, ये पता नहीं कैसे चेस नहीं हुआ, एक सौ सत्तानवे बना, ये भी चेस नहीं हुआ। आमतौर पर बहुत अच्छा स्कोरिंग वेन्यू होता है, बैटिंग फर्स्ट करते हुए यहाँ पे चार मैचेस जीते गए हैं, सात मुकाबलों की मैं बात करता हूँ। तो Saint Kitts and Nevis Patriots home ground है, आमतौर पर यह बहुत मैच हारते हैं अपने घर के ऊपर, बयालीस में से उन्नीस मैच जीते हैं। सेंट लूसिया किंग्स तेईस में से यहाँ पे चौदह मैचेस जीती है। होम ग्राउंड है Saint Kitts and Nevis Patriots का, प्रति ओवर दस के आसपास रन बनेंगे। और जो आज मैच था उसके अंदर सात विकेट पेस, पांच विकेट स्पिन का था। ओवरऑल विकेट कॉलम ये कहता है जो पिछले सात मुकाबले इस मैदान पर हुए, चौवन विकेट निकाला पेसर्स ने, पहली पारी में इकतीस, दूसरी पारी के अंदर तेईस, राइट आर्म पेसर अड़तीस, लेफ्ट आर्म पेसर सोलह। स्पिनर्स के पैंतीस विकेट है, पहली पारी में ग्यारह, दूसरी पारी के अंदर चौबीस। सेकंड इनिंग्स में स्पिनर्स गेम में आते हैं। आज भी वकार सलाम खेल, सुनील नारायण, दो ही स्पिनर थे, दोनों ने सेकंड इनिंग्स में दो दो विकेट निकाले।
ऑफ स्पिनर्स का चौदह, लेग स्पिनर्स का सात, चाइनामैन का तीन, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का ग्यारह विकेट है। अब मैं आपको पिच की फोटो दिखाता हूँ जिस पे आज मैच हुआ था। ऐसी दिखी थी ये सरफेस, बहुत ही बढ़िया ट्रैक था, छोटी बाउंड्रीज, 63, 67, सामने 68। और ये जो पिच थी ना स्कोर बोर्ड से, ये स्कोर बोर्ड है, इससे पिच नंबर दो पे मैच खेला गया था और मोस्टली 99% इसी पिच के ऊपर ये मैच खेला जाना चाहिए। और अगर बीच वाली पिच होती है तो 64, 66 होती है डायमेंशन। ये स्टेडियम का view one of the most picture stadium है वर्ल्ड क्रिकेट के अंदर। आप खुद देखें क्या व्यू आता है स्टेडियम का। ये मैच वहाँ पे शाम के सात बजे स्टार्ट होगा और वहाँ टाइमिंग हो रही होगी उस टाइम, आई मीन टाइमिंग नहीं, वेदर फोकास्ट हो रहा होगा क्लियर। और 16 किलोमीटर विंड फैक्टर है, तो विंड फैक्टर यहाँ पे हमेशा प्ले में होती है कैरिबियन कंडीशंस के अंदर। Saint Lucia head coach Darren Sammy, captain Faf du Plessis, title एक भी बार नहीं जीता। लास्ट ईयर एलिमिनेटर खेला था, चार जीत चार हार का उनको सामना करना पड़ा। दोनों टीम्स उन्नीस मैचेस खेल चुकी है, सेवन नाइन से सेंट लूसिया किंग्स आगे है, तीन मैचेस नो रिजल्ट गए हैं। बट जब बड़ी बात आती है इस वेन्यू की, वार्नर्स पार्क के ऊपर चार दो से आगे है Saint Kitts and Nevis Patriots. Evin Lewis open करते हैं एंड्रे फ्लेचर के साथ, फिर आएंगे यहाँ पे काइल मेयर्स, मकाया लुइस आपको देखेंगे जो पिछले गेम में क्या कमाल की पारी खेल के आ रहा है। Stubbs, Rutherford, Odean Smith, Dominic Drakes, Ryan John, Anrich Nortje, Tabraiz Shamsi दिख जाएंगे। अब देखिए राइली रोशो भी आ सकते हैं ग्यारह में। Saint Lucia Kings Faf du Plessis open करेंगे जॉनसन चार्ल्स के साथ, Bhanuka Rajapaksa one down, Tim Seifert two down आपको दिखेंगे। फिर आएंगे Roston Chase, Cedric Descalps, David Wiese, Matthew Forde, Alzarri Noor, M से क्लार्क की। तो टीम पांच ओवरसीज प्लेयर के साथ उतरेगी। क्यों? क्योंकि इनके पास एक इमर्जिंग प्लेयर है। सीपीएल का नियम है, कहता है अगर आपके पास इमर्जिंग प्लेयर ग्यारह में खिला रहे हो तो आप पांच ओवरसीज प्लेयर उतार सकते हो, एक दो तीन चार और या पाँचवा, आई मीन पांचवा ओवरसीज प्लेयर होगा। अब देखें इवान लुइस की बात करते हैं, उन्नीस मैचेस खेल चुके हैं, एटीट्यूड के अंदर इकतीस की औसत, पाँच सौ साठ के आसपास रन है, जीरो तीन तिहत्तर बानवे एक सात, चेस पे सतहत्तर उनसठ सात तेरह पैंसठ। आमतौर पर चेस पे बहुत dangerous batting friendly wicket. Venue के ऊपर पचास मैचेस खेल चुके हैं, चौदह सौ पच्चीस रन है, एक शतक दस अर्धशतक आया, नौ बार तीस से पचास के बीच में स्कोर किया है, including the last game thirty nine forty eight innings के अंदर। Andre Fletcher pure hit या miss type player, ex cricketer है सेंट लूसिया का, तीन मैचेस में एक सौ दो रन, एक सौ चौबीस का स्ट्राइक रेट, जीरो नौ तिरानवे नाबाद इस टीम के अगेंस्ट। वेन्यू पे इकतीस मैच साढ़े आठ सौ रन, उन्नीस कैच दो स्टंपिंग है और छः थर्टी सात फिफ्टी है तीस इनिंग्स में। रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा कंसर्न है, लेट्स सी. ग्यारह मैचेस खेल चुके हैं, दो सौ उन्नीस रन से चौबीस की औसत है। काइल मेयर्स की नौ विकेट है, एट पॉइंट वन की इकोनॉमी है और वेन्यू के ऊपर उन्नीस मैच चार सौ रन पच्चीस की औसत, एक सौ पैंतीस का स्ट्राइक रेट। लास्ट गेम में फ्लॉप हुए थे बुरी तरह से।
बैटिंग फ्रेंडली सरफेस है, इससे बढ़िया मौका उनको मिल नहीं सकता। मकायला लुइस छप्पन रन चेस करते हुए लास्ट गेम के अंदर। स्टब्स हेड टू हेड नहीं खेला, वेन्यू पे उनचालीस किया था। ये भी बहुत अच्छा पिक रहेगा, स्पिन बहुत सही खेलता है, मिड फेस के अंदर आपको स्पिन देखने को मिलेगी। शायद रोस्टन चेस से नूर अहमद सेम वकार सलाम के लिए सही बॉलर है और आज स्टब्स ने उन्हीं को धोया था वकार सलाम खेल को। रदरफोर्ड का 11 मैचेस में 132 रन इस टीम इस प्लेयर की जो सबसे ख़राब एवरेज है सीपीएल के अंदर इसी टीम के अगेंस्ट रही है। रीज़न इज़ थोड़ी देर में हम डिस्कस करेंगे मैचअप में। 22 मैचेस वेन्यू के ऊपर खेले, 414 रन सब 32 की औसत। आमतौर पर अच्छा खेलते हैं, बैटिंग फर्स्ट में ट्राई करना as compare to batting second. Odean Smith नौ मैचेस में नौ विकेट 50 रन, 9.5 की इकोनॉमी, 16 का स्ट्राइक रेट है। बॉलिंग फर्स्ट छः मैचेस में सात, बॉलिंग सेकंड दो में दो। इस वेन्यू के ऊपर 16 मैच खेला, 21 विकेट है। बॉलिंग फर्स्ट में ज़्यादा विकेट्स नहीं मिले, batting I mean bowling second के अंदर नौ मैचेस में 15 विकेट है। तो इस तरह से आंकड़े हैं। लास्ट गेम में तीन ओवर का स्पेल था इसका। बैक टू बैक जो भी मेरे एंड्रे फ्लेचर की कप्तानी थोड़ी समझ के बाहर है। डोमिनिक ड्रेक्स का तीन मैचेस में एक विकेट है, चौदह की इकोनॉमी है। बॉलिंग फर्स्ट तीन मैच में एक विकेट, दो बार विकेटलेस गया, चालीस बॉल का स्पेल रहा है। वेन्यू पे इक्कीस मैच बाईस विकेट और आज इसकी सुताई भी थी, सबसे एक्सपेंसिव स्पेल था सीपीएल के अंदर, सतहत्तर रन दिए थे इसने, मतलब क्या ही कहने भाई के। वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया सीपीएल के अंदर, सीपीएल रिकॉर्ड कहेंगे, वर्ल्ड नहीं। रियान जॉन पच्चीस रन एक विकेट, बहुत बढ़िया वाइड यॉर्कर्स डालते हैं, मैंने डिटेल से बात भी करी थी, डेथ में इसका रोल रहेगा। हेनरिच नोकिया ने दो विकेट निकाला बॉलिंग फर्स्ट, चार run with the bat. Tabraiz Shamsi का पाँच में पाँच विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट एक में दो, बॉलिंग सेकंड तीन में तीन। वेन्यू के ऊपर पंद्रह मैचेस के अंदर इक्कीस विकेट है, सिक्स पॉइंट फोर की इकोनॉमी है। एंड तीन ओवर डाले, मात्र सत्ताईस रन दिए, बॉलिंग कराई नहीं फ्लेचर ने, डोमिनिक ड्रेक्स से कराई, चार ओवर सतहत्तर रन, हर बॉलर पिटा था। आ, कुछ चीज़ें ना कैप्टनसी में नहीं समझने आती है मेरे, क्यों प्लेयर्स ऐसा करते हैं। इसमें नेट, जोशुआ डिसिल्वा, वायरस समी परमॉल। तो हुआ क्या था, काइल मेयर्स ने पहला तीसरा डाला, नौ क्या दूसरा पांचवा तेरहवा अठारहवा, रियान जॉन चौथा, फिर आते हैं पंद्रहवा सत्रहवा बीसवा भाई साहब। डोमिनिक ड्रेक्स चौथा, आई मीन छठवां चौदहवा सोलहवा उन्नीसवा, ऑडियन स्मिथ का सातवां नौवां ग्यारहवा, शमशी का आठवां दसवां बारहवा ओवर था। चौथा तो रियान जॉन ने डाला था, ठीक है, मैंने चौथा कह दिया था थोड़ी देर पहले, उसके लिए दिल से क्षमा चाहता हूँ। फैफ डुप्लेसिस चार मैचेस में इस टीम के अगेंस्ट ढाई सौ रन है, जितने भी रन है सीपीएल में इसी टीम के अगेंस्ट आते हैं, एक सौ बीस नवाज, साठ इकतालीस तेईस पे बाईस। वेन्यू के ऊपर पंद्रह मैचेस में चार सौ पचपन रन है, एक सौ उनचालीस का स्ट्राइक रेट है। कमाल के क्रिकेटर है फैफ, चालीस साल का हो चुका है, फिटनेस लेवल भाई का कमाल का रहता है। रिसेंट फॉर्म किसके अंदर, एमएलसी में पैंतालीस बहत्तर उनचालीस पचपन इकसठ चौंतीस, मतलब अलग ही फॉर्म में था। बैटिंग विकेट ऊपर से जॉनसन जाल सत्रह मैच साढ़े चार सौ रन, अट्ठाईस की औसत, पाँच कैच दो स्टंपिंग और अच्छे नंबर्स हैं, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट। वेन्यू के ऊपर तेईस मैच में पाँच सौ रन है, नौ कैचेस पकड़े हैं, दो फिफ्टी छः थर्टी है तेईस इनिंग्स में।
भानुका राजपक्षे पंद्रह रन से बैटिंग फर्स्ट वेन्यू पे, फॉर्म एट्टी टू, आठ नाबाद, पैंतीस एक, फोर्टी सिक्स नाबाद। अच्छे कैटेगरी के प्लेयर है ये भी, अटैकिंग मैनर में खेलते हैं, पावर प्ले का इस्तेमाल करते हैं आमतौर पर, मिड फेस में स्पिन अच्छा खेल लेते हैं, ऑफ स्पिन छोड़ के सिर्फ। टिम स्टेफर्ड का छः मैचेस में एटी नाइन रन है, तीन कैच दो स्टंपिंग। अगर ये कीपिंग करते हैं तो उनके भी मैंने कीपिंग वाले नंबर्स दिए हैं। वेन्यू पे तेरह मैच दो सौ ग्यारह रन, चार कैच पकड़े हैं और रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक रहा है, अच्छा प्लेयर है। मिडल ऑर्डर में ही खेल रहा था ये एल पी एल में और यहाँ पर भी आपको मिडल ऑर्डर में खेलता हुआ दिखेगा। रिप्लेसमेंट प्लेयर है, बताइए किसका, जानना चाहूँगा मैं। हेनरिक क्लासेन का। रोस्टन चेज दस मैचेस में टू फिफ्टी सेवन रन, इक्यावन की औसत, सात विकेट है, सिक्स पॉइंट सेवन की इकोनॉमी और वेन्यू के ऊपर सोलह मैच पाँच सौ छः रन। बहुत सारे लेफ्टी बैटर्स है सामने वाली टीम में, जैसे इवन लुइस है, वहाँ पर आपको दिख जाते हैं। फिर काइल मेयर्स वन डाउन, फिर आ जाते हैं नीचे रदरफोर्ड या तो राइली रोशो। तो रोल रहेगा इनका। सोलह मैचेस में वेन्यू पे चालीस के ऊपर औसत, पाँच सौ छः रन, बारह विकेट। एक इंपॉर्टेंट एसेट है, बैक करिए इस प्लेयर को। और सेड्रिक डेस्कार्ट्स 43 गया इस वेन्यू के ऊपर, जो उसकी सबसे बेस्ट नौ का सीपीएल की इसी वेन्यू के ऊपर आई थी। समझ सकते हो क्यों आई थी, because it's a batting friendly wicket. अच्छा ऑलराउंडर है। डेविड विसे पाँच मैचेस में छत्तीस रन नौ विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट एक में दो, बॉलिंग सेकंड चार में सात। वेन्यू के ऊपर सात मैचेस में चौदह विकेट, इक्यानवे रन है। सीपीएल के अंदर हमेशा विकेट्स निकालते हैं, गेम के अंदर रहते हैं ये। मैथ्यू फोर्ड तीन में तीन विकेट है, बॉलिंग सेकंड, वेन्यू के ऊपर एक मैच में छः रन है और उस मैच में इसने बॉलिंग नहीं कराई थी। वैसे रिसेंट फॉर्म अच्छा रहा है इसका, तीन से चार ओवर डालेगा, नई गेंद से दो या तीन ओवर। अल्जारी जोसेफ का छः मैचेस में सात विकेट है, बाईस मैचेस में चौबीस विकेट, एट पॉइंट थ्री की economy. Recently T twenty I series में रेस्टेड थे, फ्रेश रहेंगे एकदम और बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉलर होते हैं। नूर एक दो जीरो एक, कोई भी लीग खिला लो उसको, बहुत विकेट निकालता है, बस अफगानिस्तान की टीम में जब खेलता है उसको छोड़ के, इसका अलग ही दुश्मनी है। एम से गने क्लार्क की जीरो विकेट है, बॉल सेकंड, ग्यारह की इकोनॉमी है, एक ओवर का स्पेल था एटवुड के अंदर। पेस है इसके पास अच्छी खासी, देखते हैं क्या है फिर है, आ सकते हैं ये। छः में छः, वेन्यू पे नौ में ग्यारह। हकीम अगस्टी भी अच्छा क्रिकेटर है, ये खेल सकता है इंस्टेड ऑफ सेड्रिक डेस्कार्ड्स। मैकेला गोवी, ये भी रोस्टन चेस का छोटा भाई के रूप में देखा जाता है वेस्ट इंडीज़ के अंदर। योहान जेरमिया बहुत अच्छा लेफ्टी अटैकिंग बल्लेबाज, ये भी आ सकता है। टॉप ऑर्डर में खेलना वैसे उसको पसंद है। एरन जोन्स का मुश्किल है ग्यारह में आना, आ, कुछ खास मेरे हिसाब से नहीं किया है इसने। डॉन तो है ये यूएसए का, देखने में भी लगता है भाई डॉन हमारा भाई। Matthew Forde, David Wiese, Alzarri Joseph, Roston Chase starting over. Death over के अंदर David Wiese, Alzarri Joseph, Noor Ahmad.
एक और चीज़ देखते हैं कि सीपीएल में लास्ट ईयर इन प्लेयर्स ने कैसा प्रदर्शन दिया था। फैफ डुप्लेसिस ने चार मैच खेला था लास्ट ईयर और तीन इनिंग्स में बैटिंग करके 112 बनाया था। राजा पक्षा ने चार मैचेस के अंदर एक बनाया था, इंक्लूडिंग 86 की इनिंग्स। जॉनसन चार्ल्स ने नौ मैचेस खेले, आठ पारी में बैटिंग करके दो सौ अड़तीस बनाए। रोस्टन चेस आठ इनिंग्स के अंदर एक सौ छप्पन बनाया था। लास्ट सीजन इतना खास नहीं गया था। रोशन प्राइमस अवेलेबल नहीं है इस टीम में अभी फिलहाल। रजा डेस्कार्ट्स ने छः मैचेस में 59 किया और मैथ्यू फोर्ड ने आठ इनिंग्स में उनतीस बनाए आठ मैचों में। अब वहीं बॉलिंग से डेस्कार्ट्स ने सिर्फ एक ही मैच में डाला था, एक विकेट निकाला। कैरी फेरी ने सात मैच खेले, छः पारी में बॉलिंग कराई, बीस ओवर का स्पेल, नौ विकेट, ठीक ठाक रहा था। मैथ्यू फोर्ड ने सात इनिंग्स में ग्यारह विकेट निकाले, अच्छा बॉलर था लास्ट सीजन ये उभरा था, अंडर सेवन इकोनॉमी थी। रोस्टन चेस ने ग्यारह विकेट निकाले थे नौ इनिंग्स के अंदर। अलजारी ने दस मैचों में बारह विकेट निकाले। और तो खैर एम सी केनी क्लार्की ने तीन मैचेस खेले थे, पाँच ओवर का स्पेल डाला था, चौंसठ रन खाया था, तेरह की इकोनॉमी थी, विकेट लेस रहा था। तो ये भी हमने बात कर ली डिटेल से। अब आगे चलते हैं। जो इवन लुइस है, ये कैरी फेरी के सामने सोलह गेंद बारह रन, पाँच पारी में दो बार आउट हुए। मैथ्यू फोर्ड ने नौ बॉल में बाईस रन दे के तीन इनिंग्स में एक बार आउट किया है। वीसे परेशान कर सकते हैं, नई गेंद लेते हैं प्रिटोरियस की तरह, पंद्रह गेंद अठारह रन, तीन इनिंग्स में एक बार आउट किया है। फ्लेटचर वर्सेज वीसे अठारह बॉल तेरह रन, चार पारी में एक बार आउट किया। फोर्ड ने सात गेंद में दो रन दे के दो इनिंग्स में एक बार आउट किया। अलजारी भी परेशान करते हैं, किसी भी बॉलर के सामने इसका स्ट्राइक रेट सौ के ऊपर नहीं है। ये एक बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट है फ्लेटचर के लिए। रॉयल रशो अगेंस्ट अलजारी चौदह गेंद इकतीस रन, चार पारी में दो बार आउट किया। नूर अहमद परेशान कर सकते हैं, छब्बीस बॉल अड़तीस रन, तीन इनिंग्स में एक बार आउट किया है। वीसे तो परेशान नहीं करते। रदरफोर्ड की बात करते हैं, अगेंस्ट वीसे अड़तीस गेंद पचपन रन, सात पारी में दो बार आउट किया है। बट नूर अहमद ने पंद्रह बॉल में चौदह रन देके चार पारी में दो बार आउट किया है। कैरी फेरे ने इसको तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया, चार बॉल में दो रन देके। स्टब्स वर्सेस फोर्ड मैचअप नहीं है ये। कायल मेयर्स के खिलाफ अलजारी को लगाई है, फोर्टी टू गेंद सिक्सटी फोर रन, सात इनिंग्स में दो बार आउट किया है। कैरी फेरे ने छः बॉल में ग्यारह रन देके तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया है। फैफ डुप्लेसिस के खिलाफ एनरिच नोकिया सात इनिंग्स में दो बार आउट किया, एकमात्र मैचअप इस गेम में, सत्ताईस गेंद में चौंतीस run. Johnson Charles against Shamsi इक्यावन गेंद अठहत्तर रन, अच्छा खेला, छह पारी में दो बार आउट और कोई मैचअप नहीं है इसका स्पेशल। राजापक्षा वर्सेस शमसी पाँच इनिंग्स में एक बार आउट किया, दो आई मीन पाँच बॉल में एक रन देके दो इनिंग्स में एक बार आउट किया। और सामने ऑफ स्पिनर हो सकते हैं इस गेम के अंदर, कोई नहीं यार ऑफ स्पिनर तो। टिम शेफर्ड अगेंस्ट डोमिनिक ड्रेक्स छः गेंद तीन रन, तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया। रोस्टन चेस का भी ऐसा कोई मैचअप नहीं है, शमशी को अच्छा खेलते हैं सिंगल डबल निकाल के।
और ये हो गया मैच। अट्ठाईस परसेंट G S T free, तीस परसेंट टी डी एस फ्री आपको कहाँ देखने को मिलता है? Vision11 के ऊपर। साइन अप कर लेना, Refer Code Stats Guruji है। स्मॉल लीग खेलने के लिए one of the best application है फिलहाल मार्केट के अंदर। कमीशन बचता आपका, that's why मैं भी खेल रहा हूँ, आप भी खेल सकते हैं। Faf du Plessis common captain along with Roston Chase. अलग जाना तो डेविड वीसे हैं जो फिलहाल मेरे इक्वेशन में बन रहे हैं वाइस कैप्टनसी के। मैं सोच रहा हूँ रोस्टन को करूँ या वीसे को, वो देखते हैं। काइल मेयर्स ग्रैंड लीग के लिहाज से टॉप ऑर्डर में बैटिंग एक आध दो ओवर। स्टफ्स चार्ल्स को आप रोटेट कर सकते हैं, पावरफुल प्लेयर्स है, कोई ऐसा खास मैचअप इनके अगेंस्ट नहीं है किसी पर्टिकुलर बॉलर के सामने। चार्ल्स मरी सबसे पहले प्रेफरेंस होगी। टिम शेफर्ड भी एक इंपॉर्टेंट एसेट हो सकता है बैटिंग फ्रेंडली विकेट के ऊपर। फैफ डुप्लेसिस को आग बंद करके लीजिए। इवान लुइस भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। मैथ्यू फोर्ड और वीसे से बच के खेलना पड़ेगा। स्टफ्स इंपॉर्टेंट है, हमेशा वैल्यूबल एक एसेट होता है फैंटेसी टीम के अंदर जब भी खेले प्लेयर। और मक्खाइला लुइस ने पहले गेम के अंदर आके 80 पॉइंट दिया फैंटेसी में। Roston Chase, Kyle Mayers, Wiese important. Odean Smith भी वैल्यू लाते हैं। विद द बैट इसने पहले गेम में 45 पॉइंट्स दिए, लास्ट गेम में 16, तीन ओवर डाल के। देखो आयरनी सबसे बड़ी। डोमिनिक ड्रेक्स का भी रोल ठीक ठाक रहा है। Ryan John one of the highly rated bowlers में आते हैं वो। डोमिनिक ड्रेक्स के बदले आप रियान जॉन को भी प्रीफर कर सकते हैं। यहाँ से मैं अलजारी को बैक करूँगा और एनरिच नोकिया। फिलहाल आप बैक कर सकते हैं शमशी को, इवन मैथ्यू फोर्ड अच्छा ऑप्शन है, नूर अहमद है। तो तीन चार ऐसे प्लेयर्स हैं। अभी के लिए मेरी टीम ऐसी बनी है, मैंने बैटर्स को बैक किया है इस वजह से, और allrounders will be the key. इसमें डोमिनिक ड्रेक्स को हटा के आप ले सकते हैं नूर अहमद को बॉलिंग सेकंड के अंदर। इवन शमशी बॉलिंग सेकंड में आपके लिए स्पेशल हो सकता है। रियान जॉन को लेते हैं, let's see क्या होता है। और कैप्टनसी में मेरे पास सबसे बड़े ऑप्शन इस गेम में फैफ है, और वाइस कैप्टनसी में मैं जाऊंगा शायद डेविड वीसे। रोस्टन चेज भी कमाल के ऑप्शन है, पंद्रह परसेंट है लोगों ने वाइस कैप्टन, बीस परसेंट लोगों ने कैप्टन कर रखा है। वैल्यूबल एसेट है। देखते रहिए Stats Guruji, मिलता हूँ आपसे मैं अगली दफ़ा। सी सून, तब तक ले जय हिंद and enjoy this clash. Rotate कर सकते हो आप नूर, शमशी, ये सब कुछ जिनके बारे में हमने डिटेल से बात करी है। जय हिंद।